Hello guys, this is Arti Chaudhary. सभी को बिल्कुल very good morning, Radhe Radhe, Ram Ram. कैसे हो आप सब? बढ़िया। एक बार जरा कमेंट करके आप लोग कंफर्म कीजिए कि ऑडियो वीडियो सब कुछ ऑल ओके है। एज यूजुअल बच्चा आज आपका चैप्टर जो है बहुत ही इंटरेस्टिंग है, जैसा कि आपको पीछे इमेज से पता लग ही गया होगा कि आज हम लोग क्या करने वाले हैं। बच्चा आज हम लोग आपका ब्लड, ठीक है, यानी रुधिर जो है उस चैप्टर के कुछ बेहतरीन उसकी ट्रिक्स, ठीक है, क्या क्या क्वेश्चन उससे पूछे जा सकते हैं, कहाँ हमारा ब्लड बनता है, हाई बीपी क्या होता है, लो बीपी क्या होता है, हाई बीपी के कारण अटैक ज्यादा खतरनाक होता है या लो बीपी के कारण आपको कैसे हार्ट अटैक आता है, ठीक है, आपकी कौन सी आर्टरी है जो कि आपका शुद्ध रक्त रखती है, कौन सी है जो कि आपका अशुद्ध रक्त रखती है। यदि आपको कभी बीपी मेजर करना पड़ जाए आपके शरीर का तो आप कैसे अपने शरीर का बीपी मेजर करेंगे, इन सब चीजों पर आज हम बात करेंगे और एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चन भी कवर करेंगे। लेकिन उससे पहले आप लोगों को एक बार जरा क्लास को जोरदार तरीके से शेयर और लाइक करना होगा, ठीक है बच्चा। ओके, यदि आपको मेरी क्लासेस अच्छी लगती है सो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और Adda247 की एप्लीकेशन को प्ले स्टोर से आप लोग जरूर डाउनलोड करेंगे, ठीक है बच्चा। बहुत ही प्यारा सा आज का हमारा एक मोटिवेशनल थॉट है, क्योंकि सुबह सुबह का वक्त है तो कुछ बच्चे बोल रहे थे कि मैम कभी कभी थोड़ा सा कुछ लगा के ले आया करो क्लास में, मोटिवेशनल थॉट जो होते हैं। ओके, तो देखो बच्चा यहाँ पर आज आपका थॉट क्या है कि ऐसा वक्त लाओ जो लोग तुम्हें ताने मारते थे, सबको मारते होंगे डेफिनेटली, हमें तुम्हें, ये ये सब लोग जो होते हैं ना, वो चार लोग क्या कहेंगे, वो चार लोग कुछ नहीं होते, ये चार लोग सबके लिए एक जैसे ही होते हैं, ठीक है। अपना वक्त तुम्हें देते थे, ठीक है, यानी ताने मारने के लिए अपना वक्त तुम्हें देते थे, वो लोग तुमसे मिलने के लिए तुम्हारा वक्त लेने को तरस जाए। मतलब अपने आप को तुम्हें इस लेवल तक कामयाब बनाना है। कुल मिला के कहने का इसका सिर्फ इतना सा मतलब है। आप सबके लिए बच्चा एक गुड न्यूज की आज से जो आपका RRB ALP का बेटा ये मेरा बैच है, ये आपका शुरू हो रहा है। वाई चार सौ छियालीस कोड लगाकर चार सौ अट्ठानवे रुपए में परचेज कर सकते हैं, क्योंकि आज आपका डबल वैलिडिटी है। लेकिन यदि आप railway TTE, railway technician, railway police, SI, constable, group D, NTPC, इन सब की एक साथ तैयारी करना चाहते हैं तो बेटा रेलवे के महापैक पर आज आपकी डबल वैलिडिटी ऑन है। आप लोग वाई चार सौ छियालीस कोड का इस्तेमाल करके नौ सौ रुपए में ये बच्चा अपना बैच परचेज कर सकते हैं, ठीक है। चलो एक बार जरा क्लास को थोड़ा सा आगे बढ़ाते हैं, कुछ बेहतरीन क्वेश्चंस पर फोकस करते हैं। Blood fail to clot while flowing in the blood vessels because of the presence of, रक्त वाहिका में रक्त किसके कारण नहीं जमता, बताइए। रक्त वाहिका में रक्त किसके कारण नहीं जमता? हेपेरिन, प्रोथ्रोम्बिन, हीमोग्लोबिन या हिरोडिन। रक्त वाहिका में रक्त किसके कारण नहीं जमता? अगला मेरा क्वेश्चन है कि रक्त आपका कहां पर बनता है, ब्लड फॉर्मेशन कहां होता है, बताइए। ब्लड फॉर्मेशन कहां होता है?
बताओ जी, blood fail to clot while flowing in the blood vessel because of the presence of, रक्त वाहिका में रक्त किसके कारण नहीं जमता? तो देखो बच्चा, हमारे खून में आपका क्या होता है, एक प्रोटीन होता है, पिगमेंट होता है, कुछ भी आप लोग समझ लीजिए। क्या बच्चा आपका हेपेरिन, क्या बच्चा आपका क्या होता है, हेपेरिन होता है, जो हमारी ब्लड, हमारे शरीर के अंदर आपके ब्लड को नहीं जमने देता। आपको जब भी कभी चोट लगती है, थोड़ी देर के ही बाद आपका खून जम जाता है, है ना, थोड़ी देर के ही बाद आपका खून जम जाता है। उसमें क्या-क्या कारक होते हैं, विटामिन के होता है, कैल्शियम होता है, थ्रोम्बिन, प्रोथ्रोम्बिन, हीमोग्लोबिन भी मदद करता है। इन सब कारणों की वजह से आपका खून जो होता है बच्चा वो जम जाता है। लेकिन हमारे खून के अंदर जो हेपेरिन पाया जाता है वो खून को शरीर के अंदर जमने से रोकता है। क्या बच्चा, खून को शरीर के अंदर जमने से रोकता है। अब यहाँ पर एक शब्द आपको दिखाई दे रहा है, हिरोडिन। ये हिरोडिन क्या होता है बेटा, जिन लोगों में हेपेरिन की कमी हो जाती है, ध्यान से सुनना, जिन लोगों में हेपेरिन की कमी हो जाती है उनका क्या होता है बच्चा, ये उनके खून के अंदर, ब्लड के अंदर हिरोडिन डाला जाता है। ये हिरोडिन इंसान के शरीर के अंदर खून का थक्का जमने से रोकता है। और इसको हम लोग कहाँ से प्राप्त करते हैं बेटा, आपकी लीच से। जो आपकी जोक होती है ना, जोक का जो सलाइवा होता है, जो उसकी लार होती है, उससे हम लोग इसको हेरोडिन को प्राप्त करते हैं। What is ma'am haemoglobin? बहुत बच्चों को जिनको नहीं पता है, बिल्कुल न्यू बैच का टाइम क्या है बेटा, मेरी क्लास का टाइम रहेगा उसमें आपका सात से आठ, मैं रात को पढ़ाऊंगी क्योंकि पूरा दिन बिजी है शेड्यूल, तो इसलिए रात को सात से आठ बजे मैं आपको पढ़ाऊंगी शाम के समय में। देखो ये जो हीमोग्लोबिन है ना बच्चा, इसमें ये जो ग्लोबिन है ये होता है आपका एक प्रोटीन। ये क्या होता है बच्चा, आपका एक प्रोटीन होता है। और इस हीमो शब्द का मतलब आपका क्या होता है बच्चा, ये आपका आयरन होता है। और आयरन भी किस फॉर्म में बच्चा, आपका फेरस की फॉर्म में। ये जो प्रोथ्रोम्बिन है ये भी आपका एक प्रोटीन है जो कि खून का थक्का जमने में मदद करता है। मैम अभी आपने एक और क्वेश्चन पूछा था कि खून हमारे शरीर में कहाँ बनता है, बताइए कि ब्लड जो है, खून जो है वो हमारे शरीर में कहाँ बनता है। तो किसी भी बच्चे का आंसर आया नहीं है कि ब्लड हमारे शरीर में कहाँ पर बनता है, बताइए ब्लड का फॉर्मेशन हमारे शरीर में कहाँ पर होता है। किसी का आया? टीटीई की वैकेंसी हो, टेक्नीशियन की हो, एएलपी की हो, बेटा जनवरी फरवरी तक आपकी वैकेंसी आ जाएंगी। वैकेंसी आने से पहले हम लोग ये चाहते, देखो सिलेक्शन उन्हीं बच्चों का होता है जो एडवांस में कम से भी कम छह महीने पहले तैयारी में लगे हो। इस बार रेलवे आपकी पंचवर्षीय योजना नहीं रहेगी, बिल्कुल हाँ। बहुत सारे वंदना जी का आंसर आया है, शिवानी जी कह रही हैं हार्ट में बनता है, आ, सृष्टि का आंसर ठीक आया है आपका, विनोद जी का बिल्कुल ठीक आया है आंसर, विनोद जी का एकदम करेक्ट आंसर आया है, ईशा का आंसर ठीक है बिल्कुल, सृष्टि, अर्जुन, राहुल ठीक है, ओके, ऑलमोस्ट काफी बच्चों ने आंसर ठीक दिया है। देखो बेटा ये हमारी हड्डी है, ये हमारी हड्डी है, इस हड्डी में आपका दो टाइप के बोन मैरो होते हैं। एक होता है आपका येलो बोन मैरो यानी पीला अस्थि मज्जा, जहां पर आपके क्या पाए जाते हैं, ऐसी एडिपोज टिश्यूज पाए जाते हैं, ठीक है। और एक होता है बच्चा आपका रेड बोन मैरो, जहां पर आपके क्या पाए जाते हैं, लाल अस्थि मज्जा, और यहीं पर आरबीसी, डब्ल्यूबीसी एंड प्लेटलेट्स, या फिर आप लोग यूं कहिए कि आपके शरीर में जो ब्लड सेल्स हैं उनका फॉर्मेशन कहाँ होता है, हड्डियों के अंदर होता है। क्या मैम सारी हड्डियों के अंदर ब्लड बनता है? तो मैं आपसे बोलूंगी नहीं, सारी हड्डियों के अंदर ब्लड नहीं बनता। किसी भी अडल्ट में फीमर जो हमारे शरीर की सबसे लंबी हड्डी है, स्टैरनम, ठीक है, जो कि टाई बोन है, ठीक है, इस तरह से आपकी एक सारी पसलियों से कनेक्टेड होती है, पसलियों के बीच में पाई जाती है। और एक होती है ह्यूमेरस, एक क्या होती है बच्चा आपकी ह्यूमेरस, यानी आपके हाथ में जो ये वाली हड्डी होती है। तो किसी भी अडल्ट के अंदर इन तीन हड्डियों के अंदर बेसिकली ब्लड का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हीमोग्लोबिन कंटेन्स द मेटल. बताइए हीमोग्लोबिन में इनमें से कौन सी धातु पाई जाती है? सारे बच्चे आंसर करेंगे। जहां जिस क्वेश्चन में जितनी जरूरत होगी उतना एक्सप्लेन करती रहूंगी मैं उस क्वेश्चन को। कल भी आपका ब्लड ही लगेगा, मैं आपको बता देती हूँ। अब आपके जितने भी चैप्टर हैं वो पार्ट्स में लगेंगे, एक दो तीन चार, मुझे नहीं पता, मेरे पास तो बहुत सारे क्वेश्चंस हैं। अब ये मुझे नहीं पता कि कितने आपके पार्ट लगेंगे, लेकिन हाँ कम से भी कम मिनिमम दो पार्ट तो हर चैप्टर के लगेंगे। तो कल भी आपका ब्लड ही चलेगा। Haemoglobin contains the metal, haemoglobin में कौन सा धातु पाया जाता है बताइए। अब ये क्वेश्चन तो बहुत ईजी है, सबका आंसर आना चाहिए। और जिन्होंने लाइक नहीं किया क्लास को लाइक करें, और मिनट दो मिनट की क्लास करने से कुछ नहीं होने वाला। बिल्कुल, हीमोग्लोबिन में इनमें से कौन सा धातु पाया जाता है? तो हीमोग्लोबिन में बेटा इनमें से आपका कौन सा धातु पाया जाता है बच्चा? आपका आयरन, ठीक है। हीमोग्लोबिन अभी बताया दो शब्दों से मिलकर बना है, एक हीमो और एक ग्लोबिन। ये ग्लोबिन यहाँ पर प्रोटीन है। हीमो क्या है बच्चा? ये आपका आयरन, और आयरन भी किस फॉर्म में पाया जाता है? फेरस की फॉर्म में पाया जाता है। आयरन भी किस फॉर्म में पाया जाता है बच्चा? आपका फेरस की फॉर्म में पाया जाता है। The pH of human blood is, मानव रक्त का पीएच कितना होता है? मानव रक्त का पीएच कितना होता है? 7.2, 7.8, 6.6, 7.4। कम से भी कम बेटा 20 से 25 बार ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है अलग अलग कॉम्पिटिटिव एग्जाम में। कोशिश कीजिए आप लोग एक बार आंसर देने की। और बच्चा एक बार रिक्वेस्ट है कि सारे बच्चे आंसर करो। देखो एग्जाम सभी को देना है, एग्जाम सभी का होना है, ठीक है। आप लोग जितना क्लास में एनर्जी दिखाओगे, जितना पॉजिटिविटी दिखाओगे, चीजें खुद ब खुद बढ़ती जाएंगी।
मानव रक्त का पीएच आपका कितना होता है बच्चा? बिल्कुल बहुत सारे बच्चों का आंसर सही आया। कितना आया है आपका? 7.4। ठीक है, कितना बच्चा? 7.4 होता है। 7.4 का मतलब क्या हुआ? मेरे ख्याल से शायद बेसिक नेचर हो जाएगा, है ना। निम्न में से कौन सा एंजाइम रक्त के जमावट में सहायक है? ट्राइपेज, पेप्सिन, रेनिन या एमाइलेज। इनमें से कौन सा एंजाइम है जो कि आपका रक्त को जमाने में मदद करता है और साथ ही साथ वो आपका एक डाइजेस्टिव एंजाइम भी है, मतलब हमारे शरीर में खाना पचाने में भी मदद करता है। बताइए कौन सा एंजाइम्स है जो ह्यूमंस में खून का थक्का जमाने में मदद करता है? बिल्कुल कौन सा है बच्चा आपका? पेप्सिन वो एंजाइम है जो हमारे शरीर में प्रोटीन को पचाने में भी मदद करता है और साथ ही साथ बेटा आपको ब्लड को कोगुलेट करने में, जमाने में भी मदद करता है। किस कशेरुकी में ऑक्सीजन युक्त और ऑक्सीजन रहित ब्लड आपस में मिस, मिक्स होता रहता है? फिश के अंदर, एम्फीबियंस के अंदर, बर्ड्स या मैमल्स के अंदर। यदि आपको कल की क्लास याद है जिसे मैंने हार्ट आपको पढ़ाया था और मैंने आपको बहुत क्लियरली समझाया था कि किसमें कितने चैम्बर का हार्ट होता है, तो आप इस क्वेश्चन को इजीली कर सकते हो। भाई एक बार जरा मिनिमम मिनिमम इसको 2 के नंबर से पार लेके जाओ, वॉचिंग को एक बार शेयर करो, सब लोग अपने व्हाट्सएप स्टेटस पर लगा दो क्लास को। ये आप लोग खुद ही कर लिया करो। जितना बच्चा क्लास में अभी प्रेजेंट है ना, इतना तो यार वेटिंग में दिखना चाहिए। आपको पता है 9 बजे क्लास होती है तो काम छोड़ के बैठ जाया करो। मेरी क्लासेस मैंने इसी वजह से एक एक घंटे की नहीं कराई है, क्योंकि एक घंटे की क्लास में ना बच्चे को बहुत बार ऐसे लगता है कि यार बहुत लंबी क्लास है, पूरी क्लास सी लगती है। आधा घंटा इज जस्ट लाइक ठीक है, हमने सीख, सीख भी लिया और हमारा समय भी आपस में आपका मैनेज हो जाता है। बिल्कुल किसके अंदर? एम्फीबियंस के अंदर। उभयचर जो होते हैं बच्चा, उभयचर जो होते हैं इनमें आपका क्या होता है? ऑक्सीजनेटेड और डीऑक्सीजनेटेड ब्लड मिक्स होता रहता है। इनमें क्या होता है बच्चा आपका 2 चैम्बर का हार्ट, यहाँ 3 चैम्बर का, बर्ड्स में 4 चैम्बर का और हमारे अंदर भी 4 चैम्बर का। तो जो एम्फीबियंस होते हैं बच्चा, इनमें आपके 2 ओरेकल होते हैं और एक वेंट्रिकल होता है। तो यहाँ आपका जो ब्लड होता है बच्चा वो आपका मिक्स होता रहता है, ठीक है, वो आपका मिक्स होता रहता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं जरा क्या है। शब्द आरएच, या फिर सिर्फ इतना सा क्वेश्चन पूछा गया था एग्जाम में कि आरएच की फुल फॉर्म क्या होती है। आरएच की फुल फॉर्म क्या होती है बताइए। आरएच की फुल फॉर्म क्या होती है बताइए। What is the full form of RH? Renal factor नहीं होता बच्चा, रीसस फैक्टर। क्या बच्चा? रीसस फैक्टर, ठीक है। यही वो रीसस फैक्टर है जिसको आगे स्टडी कर कर डॉक्टर ने बताया था कि हमारा ब्लड ग्रुप कैसे पॉजिटिव और नेगेटिव होता है। आपका ब्लड ग्रुप पॉजिटिव है या नेगेटिव है, डॉक्टर को कैसे पता लगता है? इस रीसस फैक्टर की स्टडी से ही पता लगा था।
ये आपका दो टाइप का होता है, एक होता है आर एच पॉजिटिव, एक होता है आर एच नेगेटिव। यदि और आसान भाषा में समझना है तो यूं समझिए, इसकी जब स्टडी की गई तो ये पता लगाया गया कि हमारे शरीर के अंदर आपका एक डी एंटीजन पाया जाता है। क्या पाया जाता है बच्चा? आपका डी एंटीजन पाया जाता है और ये डी एंटीजन के कारण ही आपका ब्लड ग्रुप पॉजिटिव या नेगेटिव होता है। यदि आपके ब्लड ग्रुप में डी एंटीजन प्रेजेंट है तो आपका ब्लड ग्रुप पॉजिटिव होगा, यदि एब्सेंट है तो आपका ब्लड ग्रुप नेगेटिव होगा। ठीक है बच्चा, आपका ब्लड ग्रुप नेगेटिव होगा। वयस्क पुरुष में सामान्य आरबीसी की मात्रा कितनी होती है? वयस्क पुरुष में सामान्य आरबीसी की मात्रा कितनी होती है बताइए। आरबीसी की संख्या कितनी होती है? किसी भी अडल्ट के अंदर आरबीसी की संख्या कितनी होती है? साढ़े पांच मिलियन, पांच मिलियन, चार मिलियन या साढ़े चार मिलियन, बताइए। देखो फीमेल में होती है चार से साढ़े चार मिलियन, फीमेल में होती है चार से साढ़े चार मिलियन और मेल में होती है पांच से साढ़े पांच मिलियन, पांच से साढ़े पांच मिलियन। ठीक है बच्चा, अब यहाँ पर देखो आप लोग कहाँ फंसोगे, क्योंकि आपका पांच मिलियन भी ऑप्शन है और साढ़े पांच मिलियन भी ऑप्शन है, लेकिन अधिकतर बुक्स आपकी क्या बेटा पांच मिलियन को सही मानती हैं। अधिकतर जो किताबें हैं वो पांच मिलियन को सही मानती हैं। ठीक है, और लड़कियों में चार से साढ़े साढ़े चार मिलियन, लेकिन होता एक्चुअली में ये वेरिएशन ही है, साढ़े पांच तक होता है। तो यदि किसी ऑप्शन में आपको पांच मिलियन ना मिले, साढ़े पांच मिले, तो आप साढ़े पांच टिक करके आ सकते हैं, या किसी में आपको सिर्फ पांच मिलियन करे तो आप पांच मिलियन भी टिक करके आ सकते हो। रेंज एक्चुअली क्या होती है वो मैंने आपको बता दी। ठीक है, पांच भी ठीक है, साढ़े पांच भी ठीक है। और मैं आपको सही बात बताऊं तो बेटा ये क्वेश्चन आपका थोड़ा सा एरर ही था एग्जामिनर की वजह से, एग्जामिनर की तरफ से, लेकिन उसने पांच मिलियन को सही आंसर माना था। सही आपका साढ़े पांच मिलियन भी है। मैं आपको अभी किताब खोल के भी दिखा सकती हूँ जहां पर ये रेंज आपको लिखी हुई मिल जाएगी। ठीक है बच्चा, क्लियर? ओके, चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं जरा एक बार। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? रक्त में एंटीकोगुलेंट पदार्थ कौन सा है बताइए। एंटीकोगुलेंट, मुझे पता है बच्चा कुछ बच्चों को ये लग रहा होगा कि कुछ क्वेश्चंस रिपीट है इनमें से, वो इसलिए लग रहा है क्योंकि बेटा आपने क्लासेस पहले ली हुई हैं, लेकिन वो बच्चे जो क्लास में पहली बार जुड़े हैं मुझे उनको भी पढ़ाना है, उनको भी आप ही की तरह समझाना है। अभी आपका पार्ट वन है, कल आपका पार्ट टू चलेगा इसी का। ठीक है, तो ये आप लोगों को परेशान होने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। बताइए रक्त में एंटीकोगुलेंट पदार्थ इनमें से कौन सा है, यानी वो कौन सा है जो खून का थक्का जमने में मदद नहीं करता? फिब्रिनोजन, हीमोग्लोबिन, इम्यूनोग्लोबिन या नन ऑफ the above.
यार देखो सुबह सुबह का वक्त है, है ना, आराम से शांति में पढ़ेंगे। आप लोगों के पास तो फिर भी आप लोग तो रजाई कंबल में बैठ के चाय हाथ में होगी आपके, मम्मी आपके पराठे ला रही होंगी, है ना, पराठे रोटी जो भी आप खाते होंगे, या बहुत लोग यहाँ धूप आ चुकी होगी, धूप में बैठ के आप लोग तो पढ़ रहे होंगे। हमारे पास तो ये ऑप्शन नहीं है ना, है ना, हमारे पास ये ऑप्शन नहीं है अभी। इसके बाद जस्ट फिर दूसरी क्लास शुरू हो जाएगी। ओके, रक्त में एंटीकोगुलेंट पदार्थ कौन सा होता है आपका? फिब्रिनोजन, हीमोग्लोबिन या इम्यूनोग्लोबिन। देखो ये तीनों के तीनों ही ना बच्चा खून का थक्का जमाने में मदद करते हैं, तीनों के तीनों ही आपका खून का थक्का जमाने में मदद करते हैं, यानी कि आपका क्या हो जाएगा? नन ऑफ the above. क्या बच्चा आपका नन ऑफ the above हो जाएगा। मानव रक्त का लाल रंग किसके कारण होता है? और जिन लोगों ने ये क्वेश्चन पहले किए हुए हैं वो रिवीजन समझ लेना अपना, वो ये देखना कि आज तुमने इनमें से कितने क्वेश्चन ठीक किए हैं। यदि सारे ठीक किए हैं तो बहुत अच्छी बात है। मानव रक्त का लाल रंग इनमें से किसके कारण होता है बताइए। मैम ब्लड का क्लास लगा दीजिए मैम। बेटा ब्लड ही चल रहा है आपका, बताइए। अच्छा एक बच्चा कह रहा है मैम नहा धो के हम लोग क्लास लेने बैठे। अच्छी बात है यदि आप लोग इतने हैं घर पे रहते हुए भी इतने आप लोगों को है कि नहीं यार क्लास को क्लास की तरह ही लेना है तो बहुत अच्छी बात है। बताइए मानव रक्त का लाल क्यों, मानव रक्त का जो आपका लाल रंग क्यों होता है, किसके कारण होता है? यार ये तो क्वेश्चन बहुत ईजी है, एटलीस्ट इस क्वेश्चन का आंसर तो आप सारे बच्चों को देना चाहिए था। बिल्कुल ये तो मतलब फिफ्थ या सिक्स क्लास का बच्चा भी बता देगा आपका किसके कारण आपका हीमोग्लोबिन, ठीक है, हीमोग्लोबिन के कारण हमारे खून का रंग क्या होता है, लाल होता है। अच्छा ठीक है, हीमोग्लोबिन का कलर होता है आपका पर्पल, हीमोग्लोबिन का एक्चुअल कलर आपका पर्पल यानी बैंगनी रंग का होता है। अब बताइए फिर आपका जो आपका ब्लड है, ह्यूमन ब्लड है, वो लाल क्यों होता है? अभी मैंने, अभी आप सबने बोला कि हीमोग्लोबिन के कारण हमारा खून का रंग लाल होता है। अभी मैं आपसे बोल रही हूं तो आप ये बताइए बच्चा फिर कि हीमोग्लोबिन का कलर पर्पल है तो खून का रंग लाल कैसे है? तो खून का रंग लाल कैसे है? बिल्कुल बच्चा देखो हमारे खून का रंग लाल है क्योंकि हीमोग्लोबिन का एक्चुअल कलर पर्पल ही होता है, बैंगनी रंग का ही होता है। इस हीमोग्लोबिन में आपका लेकिन आयरन पाया जाता है और आयरन फेरस की फॉर्म में पाया जाता है। और जब भी आयरन आपका किससे बच्चा ऑक्सीजन से रिएक्शन करेगा तो ये धीरे धीरे अपना कलर बदलेगा। ये पहले आपका रेडिश पिंक होगा, ये आपका पहले रेडिश पिंक होगा, फिर उसके बाद में अपना कलर बदलेगा, फाइनली रेड कलर में हो जाएगा। आपने देखा होगा जब भी कभी लोहे को जंग लगता है, लोहे को जंग किसकी प्रेजेंस में लगता है? ऑक्सीजन की प्रेजेंस में। जब भी आपका लोहे को जंग लगता है तो उसका कलर कैसा होता हो जाता है आपका रेडिश ब्राउन हो जाता है। यानी यदि लोहा आपका ऑक्सीजन के साथ में रिएक्शन करेगा तो वो अपना कलर चेंज कर लेगा। ठीक है, रक्त वाहिकाओं के रुधिराणु से रहित भाग को क्या कहा जाता है?
या फिर आप यूं बताइए आपका कि यदि हम अपने ब्लड में से, यदि हम अपने ब्लड में से सारी की सारी सेल्स को माइनस कर दूं तो बताइए जो मेरे पास पार्ट बचेगा उसको हम क्या कहेंगे। ब्लड में से यदि मैं सारी सेल्स हटा दूं, रिमेनिंग पार्ट आपका कौन सा होगा बताइए। ब्लड से सारी सेल्स मैंने माइनस कर दी हैं तो बताइए रिमेनिंग पार्ट आपका क्या होगा। पेड क्लास प्रजापति आज से शुरू हो रहा है आपका बैच। आज आपकी डबल वैलिडिटी है। देखो डबल वैलिडिटी का मतलब क्या है बच्चा कि आपका पैसा बचेगा। रेगुलर भी आपको बहुत कम ही प्राइस पर है, नौ सौ रुपए में भैया एक साल के लिए बहुत कम है। लेकिन अब ये नौ सौ रुपए में आज रात बारह बजे से पहले यदि आप परचेज करते हो तो दो साल के लिए रहेगा, है ना। मतलब आपको एक तरह से फिफ्टी परसेंट ऑफ मिल गया है पूरा बैचेस पर। डबल वैलिडिटी का मतलब यही होता है। ओके जी, ब्लड सेल्स बिल्कुल, तो क्या बचेगा बच्चा आपका? सीरम नहीं, देखो ध्यान से सुनो, ये आपका बचेगा प्लाज्मा। यदि आप ब्लड में से सारी ब्लड सेल्स माइनस कर दोगे तो तो बचेगा आपका प्लाज्मा, ठीक है। यदि आप ब्लड से, यदि आप ब्लड से सारे क्लोटिंग फैक्टर माइनस करोगे, ठीक है, क्लोटिंग फैक्टर यानी वो फैक्टर जो खून का थक्का जमाते हैं, यदि आप उनको माइनस करोगे तब आपका बचेगा सीरम। यानी सीरम जो है बच्चा आपके ब्लड का वो हिस्सा होता है जो कभी नहीं जमता, जो आपका कभी नहीं जमता। बात समझ में आई? क्लियर हुआ? ओके, बात समझ में आई? देखो ब्लड में से यदि सारी सेल्स माइनस कर दोगे, क्योंकि ब्लड देखो किस किस से मिलकर बना है, ब्लड आपका बना होता है प्लाज्मा से और आपका सेल्स से। प्लाज्मा ब्लड का लिक्विड पार्ट होता है जो कि पचपन प्रतिशत पाया जाता है, पैंतालीस परसेंट होती हैं आपकी सेल्स, ठीक है, और ये ब्लड का सॉलिड पार्ट होता है, ये ब्लड का आपका सॉलिड पार्ट होता है। क्लियर बच्चा? ओके, तो बेसिकली ब्लड जो है ये आपका दो चीजों से मिलकर बना है, आपका प्लाज्मा से और ब्लड सेल्स से, ठीक है बच्चा। यानी यदि तुम आपका क्या ब्लड में से यदि सारी सेल्स माइनस कर दोगे तो आपका प्लाज्मा बचेगा, यदि ब्लड से सारे क्लोटिंग फैक्टर माइनस कर दोगे तो आपका सीरम बचेगा, ठीक है। ओके, दोनों क्वेश्चन का डाउट क्लियर हुआ जिन बच्चों को डाउट था कि सीरम क्या है और प्लाज्मा क्या है। ओके, बहुत ऊंचाई पर मानव शरीर में लाल रक्त कणिकाएं, बहुत ऊंचाई पर जाने पर मानव शरीर में लाल रक्त कणिकाएं साइज में बढ़ती हैं या नंबर में बढ़ती हैं, साइज में घटती हैं या नंबर में घटती हैं, बताइए।
आज आप संख्या में काफी कम रह गए। सर्दी का मौसम है भाई, धीरे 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 आप लोग नींद में तो रहोगे ही सुबह सुबह। वैसे सुबह नहीं है यार, साढ़े नौ होने वाले हैं। बिल्कुल, बहुत ऊंचाई पर मानव शरीर में जो आपकी लाल रक्त कणिकाएं होती हैं वो क्या होती हैं बेटा? इंक्रीज इन नंबर। वो किसमें बेटा? आपकी संख्या में आपकी वृद्धि होती रहती है। कौन सी रक्त कणिकाएं रोग के खिलाफ प्रतिरोध का निर्माण करने में मदद करती हैं, या इनमें से कौन सी कोशिकाएं हैं जो कि हमारी बीमारियों से लड़ने में मदद करती हैं, जो कि हमारी बीमारियों से लड़ने में मदद करती हैं? बताइए कौन सी कोशिकाएं हैं जो हमारे शरीर में बीमारियों से लड़ने में मदद करती हैं? बिल्कुल, तो बीमारियों से लड़ने में कौन सी मदद करती हैं बेटा? आपकी ल्यूकोसाइट। कौन सी? ल्यूकोसाइट, यानी कि डब्ल्यूबीसी जो होती हैं ये हमारे शरीर में बीमारियों से लड़ने में मदद करती हैं। इनका नाम क्या होता है आपका? White blood cells. बनती कहाँ पर है मैम? बोन मैरो में। कौन से बोन मैरो में बच्चा? रेड बोन मैरो में। इससे ज्यादा डिटेल में तुमसे और क्या ही पूछेगा examiner. Red blood cells are produced by, चलो भैया अगला क्वेश्चन ही ये पूछ लिया कि लाल रक्त कोशिकाओं का निर्माण आपका किसके द्वारा होता है या कहां पर होता है? लाल रक्त कोशिकाओं का निर्माण किसके द्वारा होता है बताइए। लाल रक्त कोशिकाओं का निर्माण किसके द्वारा होता है? लीवर, हार्मोन, बोन मैरो या हार्ट? बिल्कुल बच्चा, तो कहां पर? बहुत सारे बच्चों का आंसर ठीक आया है ऑलमोस्ट आपका क्या बच्चा? बोन मैरो में। कहाँ होता है आपका? बोन मैरो में। और कौन से बोन मैरो में होता है आपका? रेड बोन मैरो में होता है। ठीक है, यही बेटा आपका कल भी चलेगा, डोंट वरी। अब आपकी क्लासेस मैंने पार्ट्स में डिवाइड करा दी हैं क्योंकि क्वेश्चंस मुझे आपको ज्यादा कराने हैं, कॉन्सेप्ट मुझे आप लोगों को ज्यादा क्लियर कराने हैं। लास्ट में आप लोग देखेंगे बेटा बैच में कैसे एनरोलमेंट करा सकते हैं। आप लोग ध्यान से सुनना एक बार जरा। आप लोगों को सिंपल क्या करना है बेटा, हमारी वेबसाइट विजिट करनी है Adda247। ठीक है, ये हमारी वेबसाइट, क्योंकि आज डबल वैलिडिटी है तो आज परचेज करके रख लो भैया। ऑल कोर्स पर क्लिक करोगे रेलवे, देखो मैं आज आपसे ये रेलवे एएलपी का सेपरेट बैच है जो आपको साढ़े चार सौ रुपए में मिल जाएगा डबल वैलिडिटी के साथ। ये भी एक साल के लिए मिलेगा, सीबीटी वन के लिए बैच है जिसमें आज से मेरी लाइव क्लास आपकी शुरू हो रही है। आपको बाईस सौ रुपए का दिख रहा होगा, लेकिन वाई चार सौ छियालीस कोड लगाओगे तो लगभग साढ़े चार सौ रुपए का ये बैच मिल जाएगा। बट मेरी बात सुनो बेटा, आज आपको खरीदना है रेलवे का महापैक, क्योंकि बेटा ये रेलवे का महापैक आपको, मुझे पता है आप लोग फॉर्म भरोगे किस किस का, आप लोग एसआई का, रेलवे पुलिस कांस्टेबल का भी, एनटीपीसी।
का, ग्रुप डी का, जो भी रेलवे में वैकेंसी निकलेंगी, टीटीई, टेक्नीशियन, इन सब का फॉर्म आप डेफिनेटली भरोगे। तो आप लोग बाय now पर क्लिक करोगे और कूपन कोड अप्लाई करोगे वाई चार सौ छियालीस। कितना? ये कंपनी का कूपन कोड है जो आपको डिस्काउंट देता है, वाई चार सौ छियालीस। तो नौ सौ रुपए में ये देखो आपको दो साल के लिए, दो साल के लिए बच्चा आपका वैलिड है। इसमें सारी test series, technician, TTE, ALP की सारी टेस्ट सीरीज आपको फ्री में मिलेंगी, लाइव क्लासेस मिलेंगी, जैसे आज से मेरी शुरू हो जाएगी। इवन जो मेरे दो बैच पुराने चल रहे हैं उनकी लाइव क्लास भी आपको दिखेंगी इसमें, वीडियो कोर्स, ई बुक्स, ये सब बच्चा आपको यहाँ पर इसमें फ्री में मिलेगा। तो भाई आज रात बारह बजे से पहले ये रेलवे का महापैक आप लोग खरीद के रख लो, ये गलती मत करना। तेरह सौ पैंतालीस बच्चा ये सारी की सारी आपकी टेस्ट सीरीज है जो आपको यहाँ पर फ्री में प्रोवाइड कराई जाएंगी। चार सौ इक्यानवे ई बुक्स हैं। और सुनो, रेलवे में इतनी वैकेंसी आने वाली है ना बेटा, पांच हजार प्लस तो आपको वीडियो कोर्स फ्री मिल रहे हैं नौ सौ रुपए में, पांच हजार प्लस। खुद सोच के देखो भैया, इससे ज्यादा सस्ता और आपका क्या ही होगा। देखो ये सारी की सारी लाइव क्लास, टेस्ट सीरीज आपको। अच्छा, टेस्ट सीरीज में पता है क्या है, जैसे मान लिया आपका कोई क्वेश्चन गलत हुआ तो उसको विद सॉल्यूशन लिखा हुआ है कि इसका सॉल्यूशन क्या होगा, जिससे कि ताकि आप नेक्स्ट टाइम उस गलती को ना करें। ठीक है, आप नेक्स्ट टाइम उस गलती को ना करें। Ma'am better is what post RPF SI और स्टेशन मास्टर। बेटा स्टेशन मास्टर आपकी अच्छी पोस्ट है, स्टेशन मास्टर आपकी अच्छी पोस्ट होती है। ठीक है बच्चा, okay. Personality development, spoken English का भी इवन तुम्हें यहाँ पर फ्री में एक कोर्स मिलेगा। Live webinars with industry expert, ये सब बच्चा आपको इस मात्र नौ सौ रुपए में मिलेंगे। इससे ज्यादा सस्ता कुछ हो सकता है? मुझे नहीं लगता बच्चा। एक बार नौ सौ रुपए को ना आप लोग चौबीस से डिवाइड करके देखना, ठीक है। किससे बच्चा आप लोग नौ सौ रुपए को ना आप लोग चौबीस से डिवाइड करके देखना कि आप लोगों को कितना सस्ता, इतनी सारी वैकेंसी, मेरे ख्याल से शायद एक पैसा पर रुपए पर सब्जेक्ट आपको कॉस्ट पड़ेगा, मतलब एक पैसे में एक सब्जेक्ट। सोच के देखो भैया, इससे ज्यादा सस्ता और तुम्हें कहीं नहीं मिल सकता, मतलब ही नहीं है भैया। ठीक है, तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको ये बात मैं क्या समझाने की कोशिश कर रही हूँ वो आपको समझ आ रही होगी डेफिनेटली। यदि आपको कोई भी, आप लोग लगातार पूछ रहे हो मैम रेलवे के लिए बेस्ट किताबें कौन सी हैं, तो देखो बच्चा हमारे पास एक बेसिकली एक आपका कॉम्बो है किताब का, जो आपका एसएससी, रेलवे और बैंक तीनों एग्जाम कवर करती हैं। आप लोग ऑल कोर्स पर जाएंगे, एसएससी सेलेक्ट करेंगे और यहाँ सीजीएल सेलेक्ट करेंगे। तो बेटा देखो सीजीएल में फिर आप लोग ये बुक्स सेलेक्ट करेंगे। तो यहाँ ये जो किताबें हैं ना बच्चा, ये जितनी भी किताबें हैं, ये हमने आपका सिर्फ लिखा हुआ आपको सीजीएल दिख रहा है, लेकिन जितने कॉम्पिटिटिव एग्जाम है उन सब के लिए आपकी यूजफुल है, क्योंकि सिलेबस नहीं बदलेगा, सिर्फ एग्जाम पैटर्न बदलेगा, सिलेबस आपके वही है फिक्स। तो यहाँ पर ये वाली मैं आपको बुक सजेस्ट करूंगी, ये टीयर वन वाली जो कंप्लीट बुक आपको दिख रही है ना, ये पांच किताबें हैं जो सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए हमने कॉमन बनाई हुई है, सिर्फ डली हुई सीजीएल वाले में है। यहाँ पर आप लोग कूपन कोड लगाओगे डिस्काउंट के लिए चौदह सौ निन्यानवे यानी पंद्रह सौ की दिख रही है ना, वाई चार सौ छियालीस पीछे एस लगा देना है, मतलब जो आपका कंपनी का कूपन कोड, जो मेरा कूपन कोड है ये समझ लीजिए आप, वाई चार सौ छियालीस, उसके पीछे यदि आप एस लगा दोगे तो, तो टेस्ट सीरीज और बुक्स में आपको डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है। तो बारह सौ चवालीस रुपए में ये पांच किताबें हैं जो तुम्हारे घर पर पहुंचा दी जाएंगी। भाई पांच किताबें बारह सौ रुपए में, तो ये भी ऑब्वियसली आपकी सस्ती ही है भाई। ऑनलाइन जो चीजें हैं ना, उन्होंने पूरे एजुकेशन को बहुत ही आपका बच्चा बहुत ही सस्ता कर दिया है, मतलब बहुत ही एक तरह से आपका सारी ही चीजें आपकी अच्छी हो गई। अब देखो इस किताब में आपको क्या क्या देखने को मिलेगा। जैसे मान लिया कि मैं आपको ये जनरल अवेयरनेस की किताब खोल के यहाँ पर दिखा देती हूँ कि आपके घर पर कैसी किताब पहुंचेगी। देखो भौतिक, रसायन, जीव विज्ञान, इतिहास, भूगोल, राज व्यवस्था, अर्थव्यवस्था, इन सब की देखो साफ साफ लिखा हुआ है एसएससी रेलवे लिखा हुआ है ना, रेलवे, तो ये रेलवे के लिए बच्चा आप यही किताबें ऑर्डर करेंगे, ठीक है। यहाँ पर देखो, यहाँ पर क्या है, जैसे मान लिया आपने पहले आपने क्या पढ़ा है बच्चा, पहले आपने भूगोल पढ़ा है, तो पहले देखो आपको जलवायु पूरी थ्योरी है, फिर जलवायु के क्वेश्चन है, और फिर बेटा पूरी भूगोल के आपके एमसीक्यू है। इस तरह से बच्चा ये बुक हमने पूरी डिजाइन की हुई है। तो इससे बेस्ट बुक मुझे लगी नहीं, मैंने खुद आप, आप मुझसे पिछले एक महीने से पूछ रहे थे, इसलिए पहले मैंने खुद क्रॉस चेक किया है, तब आपको ये बुक्स सजेस्ट की है। रेलवे वाले जितने बच्चे हैं बेटा, ये पांच किताबें आप लोग आज ही ऑर्डर करेंगे और महापैक में आज ही रात बारह बजे से पहले खुद को एनरोल करा लेंगे, क्योंकि रात बारह बजे के बाद में आपकी डबल वैलिडिटी ऑफ हो जाएगी। ठीक है बच्चा, बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।